नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। लगभग डेढ़ साल से शायद ही कोई दिन बीता होगा जब हमें आज़ादी का अमृत महोत्सव और अमृत काल के मंत्र ना सुनाए गए हों। सेलिब्रेशंस होने भी चाहिए। आफ्टर ऑल ब्रिटिश हुकूमत से फ्री होने के 75 वर्ष जो पूरे किए हमने पिछले अगस्त में, और अमृत काल जो अब से लेकर 2047 तक का पीरियड होगा, एक और जुमला है, ठीक अच्छे दिन की तरह। लेकिन अगर स्वतंत्र होने को अमृत की एनालॉजी दी जाती है तो उसका विपरीत सिंबलिज्म भी तो होना चाहिए। अगस्त 1947 में अंग्रेजों से मुक्त होने की खुशी अगर लोगों में थी तो बंटवारे को लेकर मायूसी भी थी। अगर हम स्वाधीनता को अमृत से तुलना करें तो क्या सांप्रदायिक दंगों से लोगों की मौत या मृत्यु और सांप्रदायिकता को जहर या विष से बराबरी नहीं करना चाहिए? 1947 को लेकर पिछले कुछ महीने की जिंगोइज्म की वजह से हम कैसे पार्टीशन के भयानक रिपरकशंस को भूल सकते हैं? अगर हमने आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ अगस्त में मनाया था तो क्या हम 30 जनवरी 1948 की दुखद घटना को भुला सकते हैं? आपको याद है ना 30 जनवरी 1948 की बात, क्या हुआ था? जी हां, nathuram godsse नाम के एक भूतपूर्व राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता ने Mahatma Gandhi की हत्या की थी। गांधी जी का अपराध क्या था कि हत्यारे ने इतने डेडिकेटेड रिजॉल्व के साथ उनका शिकार किया था? जिंदगी भर एक इंक्लूसिव भारत का सपना देखना तो था ही, लेकिन उसके साथ कहीं ज्यादा गुस्सा गांधी जी की एक फैसले पर था जो जनवरी 1948 को लिया गया था और ये उनके असैसिनेशन का इमीडिएट प्रोवोकेशन बन गया। सभी जानते हैं कि 1947 की गर्मियों तक विभाजन अनअवॉइडेबल हो गया था। जून के शुरुआत में विभाजन के लिए माउंटबैटन प्लान की घोषणा की गई थी। 4 जून को गांधी जी ने दिल्ली में एक प्रार्थना सभा में घोषणा की। कांग्रेस ने विभाजन को लास्ट रिसोर्ट के रूप में स्वीकार कर लिया था। Mahatma Gandhi विभाजन को स्वीकार करने के निर्णय से बहुत दुखी थे, लेकिन जानते थे कि इसे अब टाला नहीं जा सकता।
वे जुलाई के अंत तक ज़्यादातर समय दिल्ली में ही रहे। अंततः वे थर्टी फर्स्ट ऑफ़ जुलाई को कश्मीर के लिए रवाना हुए और एक अगस्त को श्रीनगर पहुँच गए। इसके बाद 6 अगस्त को गांधी जी जम्मू होते हुए लाहौर पहुँचे और उसी दिन कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से मुलाकात करके पटना के लिए रवाना हो गए। 8 अगस्त को उन्होंने एक प्रार्थना सभा में कहा कि 15 अगस्त का दिन उपवास, सूत काट कर यानी कि स्पिनिंग और प्रार्थना करके व्यतीत करना चाहिए। वे अगले दिन कलकत्ता पहुँचे और कुछ दिनों के लिए सोदपुर आश्रम में रहने के बाद 13 अगस्त को एक ऐसे क्षेत्र में स्थित हैदरी मैंशन चले गए जहाँ मुस्लिम्स को दंगाइयों का सामना करना पड़ रहा था। यहाँ उन्हें एग्रेसिव और वायलेंट हिंदू मॉब्स का सामना करना पड़ा जो मुसलमानों को मारना और लूटना चाहते थे। इस स्थिति के ठीक विपरीत सिचुएशन गांधी जी ने अक्टूबर नवंबर 1946 में फेस किया था। तब मुसलमान मॉब हिंदुओं को नोआखाली में मारना चाहते थे। नोआखाली जो अब बांग्लादेश में है, उस समय पूर्वी बंगाल में था। गांधी जी ने 15 अगस्त 1947 उसी तरह से बिताया जैसे उन्होंने लोगों से आग्रह किया था, उपवास, कताई और प्रार्थना। 20 अगस्त को मीडिया से बातचीत तो की गांधी जी ने, परंतु उन्होंने राजनीतिक सवाल का जवाब नहीं दिया। कहा, हिंदू मुसलमान एकता ज़्यादा महत्वपूर्ण मुद्दा है। लेकिन दंगे जारी रहे। आखिरकार 1 सितंबर को उन्होंने अनशन किया। महात्मा गांधी ने कहा कि वे तब तक नहीं खाएँगे, खाना नहीं खाएँगे जब तक कलकत्ता में सैनिटी वापस नहीं आएगी। 4 सितंबर को सभी समुदायों के नेताओं ने उनसे मुलाकात की और सभी ने दंगा रोकने का वादा किया। उसके बाद गांधी जी ने अपना अनशन तोड़ा। इसके बाद वे कलकत्ता से रवाना होकर 9 सितंबर को दिल्ली पहुँचे। वे सेंट्रल दिल्ली स्थित बिरला हाउस में रुके थे। 16 सितंबर को गांधी जी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बैठक में गए। जब स्वयंसेवकों ने कुरान से एक पैसेज की रेसिटेशन पर आपत्ति जताई तो उन्होंने अपनी प्रार्थना सभा कैंसिल कर दी। दो दिन के बाद गांधी जी दरियागंज में वहाँ के मुख्य मस्जिद में गए और मुसलमानों को संबोधित किया। दिल्ली में सांप्रदायिक स्थिति बहुत खराब होती जा रही थी।
इन सब के बीच गांधी जी दिल्ली में रुके रहे। 15 नवंबर को उन्होंने एआईसीसी की बैठक में भाग लिया। अन्य बातों के साथ साथ माइनॉरिटीज के अधिकारों पर एक रेजोल्यूशन या प्रस्ताव पारित किया गया इस मीटिंग में। 2 जनवरी को कश्मीर का मुद्दा संयुक्त राष्ट्र या फिर यूनाइटेड नेशंस को सौंपा गया और 4 जनवरी को गांधी जी ने एक प्रार्थना सभा में सबको संबोधित करते हुए कहा कि ये फैसला ठीक था। इस समय तक दिल्ली में सांप्रदायिक स्थिति मुसलमानों के लिए बहुत अस्थिर और खतरनाक हो गई थी। हमलों में से कई इस्लामिक धार्मिक स्थल भी क्षतिग्रस्त हो गए थे। दिल्ली पर हमारी पकड़ लगातार कम होती जा रही है और दिल्ली गई तो भारत गया और उसके साथ ही विश्व शांति की आखिरी उम्मीद। गांधी जी ने इस स्टेज पर इस बहुत ही महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट बात को बोला। उन्होंने आगे कहा, मेरे लिए मृत्यु एक शानदार डिलीवरेंस होगा। मैं भारत में सिख धर्म, हिंदू धर्म और इस्लाम के विनाश को एक हेल्पलेस विटनेस के तौर पर नहीं देख सकता हूं। 12 जनवरी 1948 को Mahatma Gandhi ने शाम की प्रार्थना सभा के दौरान घोषणा की कि वे अगले दिन से इनडेफिनिट या फिर अनिश्चितकालीन उपवास या फिर फास्ट शुरू करेंगे। घोषणा के अनुसार गांधी जी ने all and fast to death शुरू कर दिया। कहा कि आइडिया एक झटके में आया उनके दिमाग में और उन्होंने किसी से सलाह या परामर्श नहीं किया था। उन्होंने जवाहरलाल नेहरू या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल से भी इसके बारे में कोई बातचीत नहीं की थी। गांधी जी ने घोषणा की कि उपवास आत्मशुद्धि का एक प्रक्रिया है। उन्होंने उन सभी को आमंत्रित किया जो उस फास्ट के मिशन से सहानुभूति रखते थे। ये अंततः उनके जीवन का अंतिम फास्ट बनकर रह गया। उन्होंने कहा कि अनशन भारतीयों के विवेक को सांप्रदायिक तबाही को रोकने के लिए एक अपील करने के लिए किया गया था। सार्वजनिक जीवन में यह उनका पंद्रहवां या फिफ्टींथ उपवास माना जाता है। Mahatma Gandhi का अंतिम उपवास इनवर्ड लुकिंग था, अंदर देख रहे थे। गांधी जी को यह इनकॉम्प्रिहेंसिबल लगा कि डॉक्टर जाकिर हुसैन जैसे व्यक्ति भी दिल्ली में सुरक्षित नहीं थे। Mahatma Gandhi ने घोषणा की कि वे पाकिस्तान भी जाएँगे। वहाँ वह मुसलमानों से हिंदुओं और सिखों की हत्या को रोकने की अपील करेंगे।
पार्टीशन सेटलमेंट के तहत भारत सरकार को पाकिस्तान को 55 करोड़ रुपए का भुगतान करना था, लेकिन भारत सरकार ने भुगतान रोक दिया था। अपने उपवास के तीसरे दिन गांधी जी ने भारत सरकार से इस राशि का भुगतान करने के लिए कहा। 16 जनवरी को भारत सरकार पाकिस्तान को ड्यू अमाउंट की दूसरी इंस्टॉलमेंट रिलीज करने पर सहमत हुई। 17 जनवरी को मौलाना आजाद ने लगभग तीन लाख लोगों को संबोधित किया। गांधी जी द्वारा अनशन समाप्त करने के लिए निर्धारित शर्तों को उन्होंने लिस्ट आउट किया। गांधी जी ने 18 जनवरी को अपना अनशन समाप्त किया, लेकिन उससे पहले विभिन्न संगठनों के 100 से अधिक नेताओं ने शपथ पत्र पर हस्ताक्षर किए। दो मुख्य वादे थे। एक, कि दिल्ली में मुसलमानों की जीवन संपत्ति और आस्था की रक्षा की जाएगी, और दूसरी बात, मेहरौली में बख्तियार काकी की दरगाह का रेस्टोरेशन किया जाएगा। इस दरगाह को 1947 के दंगों के दौरान इसको नुकसान पहुंचाया गया था। Mahatma Gandhi का अंतिम उपवास सबसे ड्रामेटिक था। इसके बाद उनकी हत्या लगभग तय थी। अंततः उपवास की समाप्ति के 15 दिन के भीतर उनका असैसिनेशन हो गया। Mahatma Gandhi जीवन से प्यार करते थे और जीना चाहते थे। वे भारत को और विकसित करना चाहते थे। जब भी वे अनशन पर जाते थे, दूसरों को स्थिति को अपने पर्सपेक्टिव या दृष्टिकोण से दिखाने का प्रयास करते थे। सांप्रदायिकता का अभिशाप आज भी भारत के लिए एक चुनौती है। गांधी जी के अंतिम उपवास ने लोगों की अंतरात्मा को झकझोर दिया था। अंततः Mahatma Gandhi ने प्रभावी ढंग से हस्तक्षेप करने के लिए अपने जीवन की कीमत चुकाई। गांधी जी का अंतिम उपवास आज के समय में बहुत महत्वपूर्ण सीख देता है हम सबको। अपना अनशन समाप्त करने के बाद Mahatma Gandhi जी ने एक ओपन पत्र के रूप में अपना बयान जारी किया। ऑपरेटिव लाइन था, in this great country of our there is room for all. नमस्कार।